तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि आज FREE FIRE में OB38 का जो अपडेट है वो फाइनली यहाँ पे आ चुका है और आज की इस वीडियो के अंदर यहाँ पे आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने FREE FIRE को कैसे अपडेट करोगे। वो भी दोस्तों आप सभी को बता दूँ नॉर्मल वाले FREE FIRE का, क्योंकि आप सभी को पता है कि अगर जो बंदा यहाँ पर FREE FIRE मैक्स खेलता है वो तो जा करके प्ले स्टोर से ईजिली यहाँ पर अपडेट कर लेगा अपने FREE FIRE मैक्स को। लेकिन दोस्तों जो लोग यहाँ पे FREE FIRE normal वाले FREE FIRE को खेलते हैं वो लोग कैसे अपने यहाँ पर करेंगे अपने normal FREE FIRE को अपडेट, यही आज की इस वीडियो के अंदर यहाँ पे आप सभी को यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ। बट उससे पहले आप सभी से यहाँ पे एक ही रिक्वेस्ट है कि हमारी स्टिक से आपकी यहाँ प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है और आप लोग अपने NORMAL FREE FIRE को यहाँ पर अपडेट कर लोगे OB38 version में। तो बस यहाँ पर एक छोटा सा काम आप लोग कर लेना कि इस वीडियो को यहाँ पे जरूर से जरूर लाइक आप लोग कर देना एंड चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन दिखेगा उसको भी दबा करके ऑल के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियो की जो अपडेट है वो आपको लगातार मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते आप सभी को बता देते हैं कैसे आप लोग अपने नॉर्मल वाले FREE FIRE को अपने स्मार्टफोन के अंदर OB38 version में अपडेट करके प्ले करोगे दोस्तों। तो अब दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल यहाँ से स्किप मत करना, क्योंकि अब यहाँ से मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप लोग कैसे अपने NORMAL FREE FIRE को OB38 version में यहाँ पे अपडेट करोगे दोस्तों। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको अपने स्मार्टफोन के क्रोम ब्राउजर को यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे इसके सर्च बार में जाना है एंड यहाँ पे आपको टाइप करना है न्यूज़ की दुनिया डॉट इन। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ना बिल्कुल सेम यही आपको यहाँ पे टाइप करना है। ओके, आप लोग यहाँ पे अच्छे से देख लो, कोई भी एक स्पेलिंग गलत गलत वगैरह मत करना, ठीक है। तो आपको यहाँ पे न्यूज़ की दुनिया डॉट इन इस तरह से टाइप करके आपको सिंपली यहाँ पे सर्च आउट कर देना है। एंड उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ये जो फर्स्ट वाली वेबसाइट देखने को मिल रही है, सिंपली आपको इसी वेबसाइट को यहाँ पे ओपन कर लेनी है। अब जैसे यहाँ पे ये पोस्ट ओपन हो जाती है, इस वेबसाइट ओपन हो जाएगी, तो अब यहाँ पे क्या करना, सिंपली दोस्तों तो स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पे नीचे की साइड में आप लोग चलना, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे ही नीचे की साइड में आप लोग जाओगे तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को एक ऑप्शन देखने को मिलता है, सर्च this blog का ऑप्शन देखने को मिलेगा आप लोगों को। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे टाइप करना है बी एल ओ जी। ओके, आपको यहाँ पे इस तरह से ब्लॉग टाइप करके B L O G blog type करके आपको सिंपली यहाँ पे सर्च आउट कर देना है। अब जैसे ही सर्च करते हो उसके बाद दोस्तों आप सभी को यहाँ पे इस तरह का जो इंटरफेस है वो देखने को मिल जाता है। तो आप क्या क्या करना, सिंपली how to create ये ब्लॉग वाला जो पोस्ट देखने को मिल रहा है ना, आपको सिंपली इसी पोस्ट को यहाँ पे ओपन कर लेनी दोस्तों, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे ये पोस्ट ओपन हो जाती है तो आप लोग यहाँ पे इस पोस्ट पर आ जाओगे। तो अब यहाँ पे क्या करना दोस्तों, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे 10 सेकंड वेट कर लेना ताकि आपका जो लिंक है ना वो यहाँ पर एक्टिवेट हो जाए नॉर्मल वाले FREE FIRE का दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे 10 सेकंड वेट करने के बाद आप सिंपली क्या करना, सिंपली सा स्क्रॉल डाउन करते हुए थोड़ा थोड़ा से धीरे धीरे से नीचे की साइड में आप लोग जाना एंड यहाँ पे जैसे ये आर्टिकल खत्म होता है तो आप लोग को यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है क्लिक here का, ठीक है। यहाँ पे देखो ध्यान से आप लोगों को देखने को मिल जाएगा क्लिक here वाले इस ऑप्शन पर सिंपली आपको यहाँ पे टैप कर देना है। अब जैसे यहाँ पे टैप करते हो दोस्तों तो आप सभी लोग यहाँ पे पहुँच जाओगे। इस तरह का इंटरफेस भी आप लोग यहाँ पे पहुंच जाओगे। तो अब यहाँ पे क्या करना, सिंपली सा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की साइड में जाना एंड यहाँ पे जैसे ही नीचे जाओगे तो आप सभी को यहाँ पे क्लिक टू डाउनलोड का एक ऑप्शन जो है वो देखने को मिल जाता है। तो अब जैसे सिंपली यहाँ पे क्लिक आउट कर दोगे क्लिक टू डाउनलोड वाले ऑप्शन पर, तो आप सभी को यहाँ पे एक काउंटडाउन स्टार्ट हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पे काउंटडाउन खत्म होगा तो आप लोगों को यहाँ पे एक डाउनलोड फाइल का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो जैसे दोस्तों यहाँ पर ये काउंटडाउन खत्म हो जाएगा तो आप सभी को यहाँ पे डाउनलोड फाइल का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा इस तरह से। तो आपको सिंपली यहीं पर टैप कर देना है। जैसे क्लिक करोगे तो आप सभी को यहाँ पे इस तरह का जो इंटरफेस है दोस्तों वो यहाँ पे देखने को आप सभी को मिल जाएगा। आप लोग यहाँ पे पहुंच जाओगे अपने नॉर्मल वाले FREE FIRE को download करने के लिए। और दोस्तों आप सभी को यहाँ पे बता दें कि मैं एक दिन पहले इस वीडियो को बना रहा हूँ, जो कि आप सभी को यहाँ पे गरेना FREE FIRE का OB37 version देखने को मिल रहा होगा। बट अभी अगर आप वीडियो को देख रहे हो, अभी आप वॉच कर रहे हो इस वीडियो को, तो आप सभी को यहाँ पर गरेना FREE FIRE का OB38 version देखने को मिलेगा। तो आपको ये देखकर यहाँ पे बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, आपको जाना है, आपको यहाँ पर बिल्कुल OB38 version ही देखने को मिलेगा। ओके, तो आप लोग यहाँ पे ये समझ जाओ। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आप क्या करना है, यहाँ पे टैप कर देना, डाउनलोड APK वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आप क्या करना, सिंपली यहाँ पे टैप कर देना। अब जैसे ही अब यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका जो नॉर्मल वाला FREE FIRE है वो यहाँ पे दोस्तों download होना स्टार्ट हो जाएगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पर ये download होना स्टार्ट हो चुका है। एंड इसे download कर लेने के बाद बहुत से बंदे इसको यहाँ पे इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे, तो मैं उन लोगों को यहाँ पे ट्रिक बता देता हूँ कि इसे कैसे इंस्टॉल करना है। इसे इंस्टॉल करने के लिए दोस्तों आप सभी को प्ले स्टोर में जाना है एंड यहाँ से एक एप्लीकेशन है जेड आर्चीवर नाम की, ठीक है। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको उस फाइल को जो आपने download किया है normal FREE FIRE को, उसे यहाँ पे पहले एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको वहाँ पे APK and OBB file वगैरह आ जाएगा, तो आप उसे इंस्टॉल कर लेना एंड OB file वगैरह सेट कर लेना इस जेड आर्चीवर एप्लीकेशन के जरिए से, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से अपने normal FREE FIRE को OB38 version में आसानी के साथ अपडेट कर सकते हो। तो I hope आप सभी को यह वीडियो पसंद आए होगी। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पर पहली बार है दोस्तों तो सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन दिखेगा उसको भी दबा करके ऑल के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा, ताकि आपको वीडियो को जो अपडेट हो आपको लगातार मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर से किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।